Hello everyone, so let's begin today's topic without wasting any time. आज हम बात करेंगे models के बारे में. तो models क्या है? Models are auxiliary verbs that provide additional and specific meaning to the main verb of the sentence. तो models वो सहाइक रिये होती हैं जो main verb को एक additional, एक extra और specific विशेस अर्थ परदान करती है. या हम ऐसे कह सकते हैं, models एक प्रकार की शहाइक क्रियाई होती हैं, ये main verb के साथ मिलकर कारिय करने के mode या तरीकों को बताती है. ये योगित्या अनुमती संभावना करते हैं जैसे विचारों को व्यक्त करती हैं. Simple language में अगर मैं कहूँ, तो जैसे मैं कहता हूँ, कि he can solve this sum, वह है इस sum को solve कर सकते हैं, तो यहाँ पर solve main verb है, और can क्या है, model है, क्योंकि ये main verb है न जो, solve, इसके साथ मिलकर ये, हमें तरीका बता रही है, कि जो verb है न उसका mood क्या है, mood यहाँ पर verb का है, योग्यता का, कि वो इस sum को solve कर सकते हैं, मैं आई कमीन सर, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, यहाँ पर जो आना है न, वो अब, उसका mood क्या है, permission का, अनुमती का, तो इस तरीके से, योग्यता अनुमती संभावना करते वज़े से, विज़ारों को विएक्ट करती है, कौन models जो वर्व है, अब हम देख लेकते हैं, there are 13 models mainly, 13 models हैं totally, जो संख्या में हैं, first time में, second है might, फिर है can, फिर है could, should है fifth, sixth पे ought to, seventh में must, eighth पे need, nine पे dare, ten पे used to, फिर is sell, will, would, तो sequence को यह माइन रखती, आगे पीछे आप इनको कर सकते हो, लेकिन मैं आपको इस sequence से करवाऊँगा, कि तक कि आपको बहतर तरीके से आ सके, जिस sequence में मैं लेखा है, इस sequence से आप बहतर तरीके से models को समझ सकते हो, तो सबसे पहले में, अब हम इनको detail में पढ़ेंगे one by one, कि इनके जो uses हैं वो पढ़ेंगे, क्योंकि uses सही exam में question कुछे जाते हैं, तो सबसे पहला है main model, जिसका meaning होता है सकना या सकता है, सकती है, सकते हैं, इस तरीके से meaning निकल जाता है, sense के according, जो भी है, तो first, जो इसका use है, उपचारी का आनुवती, formal permission लेने या देने के लिए, अब formal permission क्या होती है, formal permission वो होती है, जो किसी teachers, principal, या काराली जगह में, किसी अधिकारी से ली जाती है, जैसे, मैं I come in sir, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, ये formal permission है, teacher से, principal से, किसे से ले रहे हैं, yes you make a win, आप अंदर आ सकते हूँ, जो second use है, में का, वो है, इच्छा, wish, या प्रार्थना, prayer, या आसिरवाद को व्यक्त करने के लिए, भी हम में को use करते हैं, जैसे, में यूलिव लॉंग, कि तुम, तुम लंबे समय तक जी हो, तो एक तरीके से हम wish कर रहे हैं, किसी के प्रती, prayer कर रहे हैं, may God bless you, भगवान तुमारा भाला करे, आसिरवाद देते हैं किसी को, तो make a use हम, wish, prayers, आसिरवाद के लिए भी use करते हैं, तो third use है, उदेश्चे को बताने के लिए, खास तौरवे, प्रेजिड़न परपज, वरतमान के उदेश्चे को बताने के लिए, जिससे, we eat so that we may live, हम खाते हैं, ताकि हम जिन्दा रह सकें, तो यह हमारा वरतमान का उदेश्चे है, हम खाते क्यों है, मैं वरतमान में खाने का उदेश्चे कहें, ताकि हम जिन्दा रह सकें, I go to school so that I may become a great man, मैं school जाता हूँ, ताकि मैं जिन्दगी में एक महान इंसान बन सकूँ, तो school जाने का वरतमान उदेश्चे कहें, जिन्दगी में महान इंसान बनना, next the fourth use है मेगा, तो यहाँ पर good possibility के लिए आप कह सकते हो, there are clouds in the sky, it may rain, कि आसमान में बादल हैं, बारिश हो सकती है, इसका मतलब बारिश होने की 60% possibility है, अच्छी संभावना है, क्योंकि बादल है, और जब बादल होते हैं, तो लगता है कि बारिश होगी, कि संभावना रहती है, मोहन में कम reach here anytime, मोहन यहाँ पर किसी भी वक्त आजकता है, तो जब हमने इस sentence में में मोडल यूज किया, तो इसका मतलब बादल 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 में की संभावना क्या है, 60% है, अच्छी संभावना है, उसने promise करा गिया होगा जो भी है, अच्छी आश्च्रे, surprise, I am Sunday, doubt, को व्यक्त करने के लिए भी हम में मोडल यूज करते हैं, जैसे how cruel he may be, वह इतना क्रूर कैसे हो सकते हैं, तो इस sentence में जो में है ना, वह आश्च्रे को दिखाता है, क्यों वह इतना क्रूर कैसे हो सकते हैं, how cruel you may be, तुम इतने मुर्ख कैसे हो सकते हो, इसमें जो में है ना, वो भी आश्च्र को दिखाता है, कि मैंने तुम्हें इतना मुर्ख, मैंने नहीं तुम्हें लगाया था, कि तुम इतने मुर्ख हो सकते हो, इतने में नोट बी ट्रू, यह सस नहीं हो सकता है, यहां पर doubt है, तो मैं यहां पर किसको दिखा रहा है, doubt को, तो surprise doubt को दिखाने के लिए मैं, sixth use, make a प्रियोग informal request है तुम भी कह जाते हैं, informal request होती है, जब हम किसी friend, relative से कोई request करते हैं, जैसे may I have the salt please, क्या मुझे नमक मिल सकते हैं, यहां पर एक तरह किसे हम request कर रहे हैं, कि please मेरे को नमक दे दो, तो यहां may क्या है, informal request के लिए, may I borrow your pen, क्या मुझे आपका pen मिल सकता है, request कर रहे हैं हम, किसी friend बगर ऐसे, तो informal request, second जो model है might, uses of might, जिसका meaning होता है, सकना, सकता है, सकता था, sense के हिसाब से, उसके meaning निकल जाएंगे, तो जो हम uses करेंगे, वहां पर मैं आपको बताऊंगा, कि यहां पर इसका meaning सकता है, सकता था, जो भी है, इसका तो first use है, पास्ट की उपचारिक अनुमोती, formal permission लेने या देने, को दिखाने के लिए, जो past की formal permission होती है, क्योंकि में को भी हम formal permission लिज़ गरते हैं, वो present गी, यहां पर कहा है, past की, जैसे he asked the teacher, if he might come in, उसने अध्यापक से पूछा, क्या वो अंदर आशकता था, यह क्या वो अंदर आशकता है, मतलि past की बात हो, तो past की permission है यह, the teacher said that he might come in, teacher ने कहा कि वह अंदर आशकता था, यह अंदर आशकता है, मतलि यह है कि यहां पर, जो past की, formal जो permission आना, वो दी जा रही है, पहले sentence से, दूसरे sentence से, और पहले sentence से, permission ली जा रही है, he asked the teacher, इससे, उसके बदा है, past wish को, बताने के लिए, past wish, present wish को बताने के लिए, may use करते हैं, और past wish को बताने के लिए, might, see wish that her sister might pass the examination, वह चाती थी, कि उसकी बहन परिक्ष्या past करे, past में चाती थी वो, महन चाता था, कि उसका भाई race जीज़ जाए, तो यहां पर might है न, past wish को दिखा रहा है, past में उसने ऐसी इच्छा जाहिर की थी, ऐसी wish उसने रखी थी अबने मन में, अतीत के उदेश्या को बताने के लिए, present purpose को बताने के लिए, may, हमने अभी किया था, और past purpose को बताने के लिए might, जैसे, he walked very hard, so that he might get first fortune, उसने कठीन मेहनत की, ताकि वह परतमस्तान हासले कर सके, मतलि past में की थी उनने, तो यहां पर might, past wish को दिखाते हैं, the soldiers died, so that their country might survive, सैनिकों नों अपने बलिदान की आहुती दी, ताकि उनका देश जी सके, तो यहां पर might के हैं, past wish को दिखाते हैं, देखो present wish और past wish का जो sentence है, exam में किस तरह के से पूच्छा जाएगा, अगर इस sentence में soldiers die, अगर यहां पर present indefinite होता, और exam में आ जाता, so that their country blank survive, निचे देदिया, may, might, can, good, तो may आएगा, क्योंकि die present में है, अगर past में देदिया, तो might आएगा, उपर वड़ा sentence है, he worked very hard, अगर इसमें ऐसे होता, he works very hard, so that, फिर he may आता, ठीक है न, वो present का प्रपज हो जाएगा, उसका, कि वो कठीन मैनत करता है, ताकि उसकी first position आ जाएगा, अब है वर्तमान एहवातीत की, कम संभावना को दिखाने के लिए, 30% possibility के लिए, अभी हमने पढ़ा था, may model, वो अच्छी possibility को दिखाता है, और वो सिरफ present की possibility को दिखाता है, और जो might है, पहली बात तो यह है, कि वो अच्छी possibility को नहीं दिखाता, 30% possibility को दिखाता है, कम possibility है, might में में की बज़ाई, और दूसरी बात यह है, कि यहाँ पर past की possibility भी है, present की भी है, past की भी है, लेकिन में में सिरफ present की है, और 60% possibility है, जैसे, the sky is not cloudy, but a change in weather is always possible, so it might rain today, आस्मान में बादल नहीं है, परन्तु मौसम में हमेशा बदलाओ की संभावना बनी रहती है, इसलिए आज भी बारिश हो सकती है, तो यहाँ पर तो might है ना, पहली बात तो यह है, कि इसका meaning है, सकती है, और यह present की possibility को दिखा रहा है, और possibility कितनी है, कम है, 30% है, कि वैसे तो आस्मान में आज बादल नहीं है, लेकिन मौसम में बदलाओ कभी भी हो सकते है, इसलिए बारिश होने के संभावना आज भी है, लेकिन कम है, 30% possibility है, 20% है, तो यहां पर यह दिखाता है, present possibility को, उसने कहा कि उस दिन बारिश हो सकती थी, यहां पर जो might है उसका meaning है, सकती थी, और यह दिखा रहा है, past की possibility को, उसने कहा कि उस दिन बारिश हो सकती थी, इसका बना हो सकती थी, लेकिन उस दिन भी बारिष कोने की संभावना कम थी नेक्स्ट है माइट 50 यूज माइट का जो प्रयोग है request हेत्तु किया जाते है जब यह more politeness को दिखाते है यह है वक्ता की hesitation आत्मिस्वास की कमी every request के स्विकारने होने की स्थिति को व्यक्त करते है तो हमने क्या पड़ा है माइट का प्रयोग request हेत्तु किया जाते है जब यह है ज़्यादा politeness को दिखाते है उस वक्त यह है वक्ता की hesitation आत्मिस्वास की कमी and request के स्विकारने होने की स्थिति को व्यक्त करते है जैसे might I borrow your golden necklace क्या मैं आपका सोने का हार उधार ले सकता हूँ अब देखो हमने में एक model use किया उसको भी हम permission ने लेकर use करते है में I commensur तो यहाँ पर हम में use नहीं कर सकते देखो दोनों में फरक क्या है जो में और might है दोनों में फरक क्या है दोनों में फरक यह है दोनों में फर्क ये है जो माइट है ना माइट वो तो फॉर्मल और इनफॉर्मल परमिसन दोनों को दिखाता है लेकिन जो में हैं वो सिर्फ फॉर्मल परमिसन को दिखाता है अब फॉर्मल और इनफॉर्मल परमिसन है वो क्या होती है formal permission तो वो होती है जो हम teacher से, principal से या किसी अधिकारी से लेते हैं और informal permission वो होती है जो हम किसी teacher से लेते हैं sorry, किसी friend से लेते हैं या किसी relative से लेते हैं और यहाँ पर might से जब permission लेते हैं वो दोनों हो सकती है formal भी और informal भी एक तो यह फरक है दूसरा फर्क क्या है जो might है might की जो permission है उसमें agitation होती है हमें कि हमारी जो request है ना वो साथ स्वीकार ना हो लेकिन में में हमें कोई agitation नहीं होती जैसे हम कहते कि में आई कमीन सर हमें पता है कि हमें permission मिली जाएगी लेकिन जब हम कहते है might I borrow your golden necklace क्या मैं आपका सोने का हार उधार ले सकता हूँ कोई ओरत है दूसरी ओरत से पूछती है friend से तो सोने का हार है तो कहीं ना कहीं उसके मन में hesitation है कितना मेहंगा है वो साथ मेरे को दे या ना दे ठीक है ना और दूसरी बाद यह क्या है informal permission है वो अपनी किसी friend से मांग रही है might I talk to PM क्या मैं परधान मंतरी से बात कर सकता हूँ तो यहाँ पर पहली बात तो यह formal permission है मैंने बताया teacher, principal या कोई अदिकारी, PM, CM उन से जो permission ली जाती है formal permission है और दूसरी बात यहाँ पर भी hesitation है में में hesitation नहीं होती यहाँ पर hesitation है क्योंकि क्या मैं परधान मंतरी से बात कर सकता हूँ आप उसके PA से कहते हो परधान मंतरी PA से आपके मन में doubt है कि परधान मंतरी तना बीजी रहते है साइद आपको मिलने ना दे तो क्या है? Hesitation अब हम बात करते हैं use of can की can का meaning भी सकता है सकती है सकता हूँ इस तरीके से हो जाते हैं sense के हिसाब से अनौपचारिक अनौपटी informal permission देने वा लेने हैं तू formal permission लेने वा देने हैं तू हम यूज़गरते हैं make को formal के लिए और informal के लिए हम यूज़गरते हैं can को तो informal permission वो होती है जो हम अपने personal relative जैसे father, mother, sister, uncle, auntie, friend, etc. से लेते हैं जैसे can I park my car here, क्या मैं अपनी car यहाँ पर park कर सकता हूँ, किसी uncle से पूछते हैं, किसी और से, yes you can park, आप यहाँ पर park कर सकते हूँ can I use your pen, yes you can use, friend से कहते हैं, क्या मैं आपका pen यूज कर सकता हूँ, yes you can use, आप कर सकते हूँ इसलिए जब हम कहते हैं, can I come in sir, वो sentence सही नहीं होता, क्यों आप किसी uncle से कह सकते हो, वो formal permission है, और formal permission में हम में यूज करते हैं अंकल आणटी से पूछते हो कुछ, yes, can I use your pen, तो फिर can use कर सकते हो, next can का जो second use है, can का प्रयोग सारिक श्रमता, physical capacity, मानसिक योगता, mental ability के लिए किया जाता है, जैसे I can lift this suitcase, मैं इस suitcase को उठा सकता हूँ, इसका अंदर सारिक श्रमता है, जो can use करते हैं, I can solve this puzzle, मैं इस puzzle को solve कर सकता हूँ, मैं इस पहली को सुल जा सकता हूँ, ये क्या है, मानसिक दिमाकी, और सारिक ये suitcase, चाहे वो physical है, चाहे जानने के लिए can, important use है ये, पुछा जाता है exam में, उसके बदाब वर्तमान की very very good possibility को दिखाने के लिए, 99% possibility, near to the reality, जो बिल्कुल सचाई के नजदीख है, अब possibility को दिखाने के लिए may भी उसके जाता है, might be और can be, देखो, सबसे कम संभावना है, उसमें might में 30%, उसके बद पिर might आएगा, might, उसमें 80 के करीब होती है, और सबसे ज़्यादा possibility होती है can में, जैसे death can come anytime, मौत किसी भी वक्त आ सकती है, 99% possibility, एक दो प्रसेंट ये है कि बच जाए कहीं पर कोई, measles can be quite dangerous, जो खसरा के विमारी है na measles, काफी खतरनाक सावित हो सकती है, हो सकती है 99%, तो can, next है सिध्धान्तिक संभावना, theoretical possibility को व्यक्त करने के लिए can का प्रिव के जाते है, कोई सिध्धान्तिक सिध्धान से रिलेटर संभावना है, जैसे even an aunt can be dangerous for an elephant, की even यहां तक एक जो चीन्टी है न, वो भी खतरनाक सावित हो सकती है, हाथ ते लिए पागल बना सकती है, एक सिध्धान्तिक संभावना है, even an experienced person can make a mistake, यहां तक एक अनभवी व्यक्ती भी गलती कर सकते है, यह भी क्या है, हाँ सिध्धान्त पर अधारित है न, की हो सकते है, की जो अनभवी व्यक्ती है, वो भी गलती कर सकते है, फोर्थ मॉडल है could, could का मेनिंग सकता था, सकता है, द present में भी आ सकते है, जैसे might का मेनिंग present में भी आ सकते है, वो उनकी use से पता लगया गए, कहां पर present में है, कहां पर past में है, और इसलिए model हमें इतना ज़्यादा confuse करते हैं, तो चलिए देख लेते हैं, इसका first use, अतीत की अनुपचारिक अनुमुती, लेने वद देने के if I could help him, उसने मेरे से पूछा क्या मैं उसकी मदद कर सकता हूँ, तो ये past की क्या है, permission है, informal permission है, और he told me that he could help me, उसने मेरे को कहा, कि वह है, उसकी मदद कर सकता है, ये क्या है, पहले में permission ली जा रही है, और दुसरे में एक तरीके से बताई जा रही है, तो अतीत की अनुप अनुपती लेने में देने के लिए, next है, past ability और capacity के लिए, present ability और capacity के लिए, present ability और capacity के लिए हमें यूज किया था, can, present की ability, की I can solve this sum, और यहाँ पर जो past की अगर कोई ability है या capacity है, तो उसके लिए could है, जैसे when I was young, I could climb any tree, जब मैं young था, तो मैं किसी भी पेड़ पर चड़ सक अब नहीं है, अब वो old हो चुका है, when Ram was young, he could swim across the river, राम जब जवान था, तो वह किसी, he could swim across the river, तो नदी के इस past लेकर उस पर तक वो तैर शक्ता था, past की capacity है, अतीत की unreal condition या संभावना को दिखाने के लिए, जो कभी हुई नहीं, उसके लिए भी हम could use करते है, कि ऐसी condition जो कभी हुई नहीं, जैसे, if I had money, I could buy एक car, यदि मेरे पास पैसे होते तो मैं car खरीद सकता था, यह past की संभावना है, कि past में अगर मेरे पास पैसे होते तो मैं car खरीद सकता, लेकिन सचाई क्या है, ना तो past में उसके पास पैसे थे, और ना ही उसने car खरीद दी तो यह क्या है, unreal condition है, जो सही नहीं है, एक तरीक से कालपनिक है, तो कालपनिक condition वो दिखाने के लिए past की, could का प्रियोग, polite questions नमर प्रसन पूछने के लिए होता है, भी होता है, जैसे, could you tell me where the post office is, क्या तुम मुझे बता सकते कि post office कहा है, यहाँ पर could का meaning सकते हो है, ना की स तो could का बहुत ज़्याद है, जब हम politely किसी से बात करते हैं, खास तोर पर, जब हम किसी stranger से बात करते हैं, अजना भी से, तो हम use करते हैं, Use of should, should का चाहिए, सला, advice या सुझाव, suggestion को दिखाने के लिए हम use करते हैं, should को, you should work hard, तुम्हें कठीन महनत करने चाहिए, सला दे रहे हैं किसी को, you should take exercise, तुम्हें exercise करने चाहिए, सला या सुझाव दे रहे हैं, उसके लिए should, second जो use है, most important, जो exam में जरूर पुछा जाता ह Less के पसात, उदेश्य को व्यक्त करने के लिए, मतलब आप ये कहलो, कि Less अगर किसी sentence में आ जाए, Less का मिनिक होता है, कहीं ऐसा नहों, जैसे Less work hard, less you should fail, यह से मैं दिखाने जीरा, लेकिन मैं बोग रहा हूँ, work hard, less you should fail, महनत करो, कहीं ऐसा नहों कि तुम fail हो जाओ, दूसरा जल्दी सलो, कहीं तुम्हारी बस न छूट जाए, कहीं ऐसा नहों कि तुम्हारी बस छूट जाए, तो इसका सिंपल सही, बस यही है, कि आप Less को अनोलेज में रखो, एक्जाम में जैसे आएसे आएगा, कि More fast, less you blank miss the train, Less कहीं पर दिखाए दिया, एक्जाम्पल में, तो द चाहिए था के आर्थ में, जब सुड के साथ हैव लगा हो, तो जब सुड के साथ हैव लग जाता है, तो उसका मेनिंग हो जाता है, चाहिए था, जैसे सुड हैव चाहिए था, और सुड का मेनिंग सिरफ चाहिए, He should have gone by morning bus, उसे सुबह वाली bus से चले जाना चाहिए था, तो चाहिए था है, यहाँ पर सुड हैव का मेनिंग, सुड हैव के बाद वर्व की थर्ड फॉम लगती है, लेकिन अगर मोडल सुड है, तो उसके बाद वर्व की फर्स फॉम, वैसा तो मोडल के बाद वर्व की फर्स फॉम ही लगती है, लेकिन अगर किसी मोडल के साथ है तो जब हम ऐसे sentence करते हैं कि उसको चले जाना चाहिए था सुबह वाली बस से इसका मतलब क्या है वो गया नहीं तब यूज़ करते हैं she should have informed me about the accident कि उसे मुझे दुर घटना के बारे में बताना चाहिए था बट सी डिदेंट इन्फोर्म लेकिन उसने इन्फोर्म नहीं किया तो उसी sentence में हम use करते हैं कि कि किसी को कोई कारिय करना चाहिए था लेकिन उसने नहीं किया तब हम use करते हैं should have अब next देख लेते हैं अब है next model uses of o2 o2 का मतलब भी चाहिए है और should का मतलब भी क्या है चाहिए है अब देख लिए o2 के साथ o2 के साथ हमेशा 2 लगता है o2 and should का प्रियोग marth लगबग समान है अब दोन नवे difference क्या है यहां से आपको पताला जाएगा o2 का प्रियोग should के स्थान पर किया जा सकते हैं मगर इसके साथ 2 का प्रियोग के जाते है तो दोनों का प्रियोग हम कर सकते हैं बस थोड़ा सा फर्क है वो क्या है examination point view से हम बात करेंगे एली बात यह है नेतिक और समाजिक करतवय moral and social duty को दिखाने के लिए हम עम तोर पे ought to use करते हैं shouldn't use करते हैं नेतिक और समाजिक जो हमारे करतवय है अब नेतिक और समाजिक करतवय क्या होते हैं जहे तरह किसे नेतिकत से स्मन्दित हैं सही और गल्ज से सम्माजिक करतेवे से सम्माजित है हमें अपने टीचर्स का ओबे कहा मानना चाहिए तो यह क्या है हमारा एक तरिके से moral duty भी है और social duty भी है हमें अपने बड़ों का सम्मान करना चाहिए second जो यूज है सला या सुझाओ को दिखाने के लिए देखो अभी अभी हमने पढ़ा है कि should है उसको भी हम यूज करते है सला या सुझाओ को दिखाने के लिए और ought to को भी यूज करते है जैसे you ought to work hard for the examination तुम्हें एक्जाम के लिए कठीन मेनत करनी चाहिए you ought to consult the doctor तुम्हें डॉक्टर से विचार विमर्ष कर लेना सीए आप देखो एक्जाम में इसको कैसे पूछते हैं वो थोड़ा confuse कर देते हैं ऐसे पूछेंगे वो you blank work hard for the examination अगर इस तरीके से एक्जाम में sentence आया है you blank work hard for the examination तब आपका answer should भी सही हो सकता है और ought to भी लेकिन आपको वो दोनों option देंगे नहीं आपको या तो should देंगे या ought to मालो एक option दे दिया should दूसरा दे दिया need, can, may ठीक है ना या फिर आपको देंगे ought to, may, can, could दोनों देंगे लेकिन कई बार ऐसा आ सकता है और ऐसे देते हैं you blank work hard for the examination नीचे देंगे you blank to देंगे work hard for the examination नीचे देंगे should ought may need फिर वहाँ पर ought आएगा मतलिए अगर उन्होंने to दे दिया फिर सिर्फ ought आएगा बेस्टक से उस sentence में सला का जिकर हो रहा है आपको लगेगा इस सला इसमें हम कोई भी उज़ कर सकते हैं लेकिन कर टू दे रहा है फिर सिर्फ ought आएगा ऐसे के निफूज करने के लिए देते हैं याद रखना है अब हम जैसे बात कर लेते हैं इसकी चाहिये था के अर्थ में चाहिये था के अर्थ में जब ought to के साथ have लगा हूँ जब should के साथ have लगा हूँ तब भी उसका मिनिंग चाहिये था हो जाता है और जब ought to के साथ have लगा हूँ तब भी उसका मिनिंग क्या हो जाता है चाहिये था कि उसे एक्सिदेंट के बारे में मुझे बता देना चाहिए था उसे सुबह वाली बस से चले जाना चाहिए था तो सेम है अभी अभी हमने पड़े हैं क्योंकि O2 और शुड को दोनों को हम यूज कर सकते हैं सेम सेंस के लिए O2 का प्रियोग present, past and future tense में समान रुच्छे हो सकते है O2 का जैसे I ought to talk to him today मुझे उसे आज बात करने चाहिए तो O2 का यहां पर यूज present में है I ought to have talked to him yesterday मुझे उसे कल बात करनी चाहिए थी यह past की बात होगे ना लेकिन यहां पर O2 के साथ have लगा है चाहिए था I ought to talk to him tomorrow मुझे उसे कल बात करनी चाहिए यह future के लिए है next है 7th model must must का मला होता है जरूर चाहिए अवस्य चाहिए तिरव आप सकता dare necessity को वैक्त करने के लिए हम जूज करते है must को और तिरव आप सकते क्यों होती है तिरव आप सकता होती है कि बहुत ज़्यादा जरूर थे हमे you must take an umbrella as it is raining तुम्हें अपने साथ आवस्य जो चाहता है ना वो ले लेना सही है क्योंकि बहर बारिश हो रही है तो यहाँ पर क्या है ज़्यादा आप सकता है अत्यदीग आप सकता dare necessity तो अत्यदीग आप सकता हो दिखाने के लिए must you must run if you want to catch the train तुम्हें अवस्य ही तेज दोड़ना सही है यदि तुम train को पकड़ना चाहते हो चीक है ना तुम लेट हो और तुम अराम से सल रहे हो अगर train को पकड़ना चाहते हो तो तुम्हें अवस्य ही तेज दोड़ना सही है तो यहाँ पर भी क्या है अत्य दिग आव सकता है अगर ट्रेन को पकड़ना है की चीज़ी के अत्य दिग आव सकता है रन करने की दोड़ने की नेक्स्ट जो यूज है अनिवारेता, कंपल्सन या बंदन, उबलिगेशन को व्यक्त करने के लिए कारिये नहीं करने पर यदि सजा मिलने का प्रवदान हो कहने का लिए है कि अगर कोई चीज़ कंपल्सन है मजबूरी है हमारी, बंदन है मजबूर है हम, वो काम करने के लिए और वहाँ पर हमें सजा भी मिल सकती है जैसे असर्वन्ट मस्ट ओवेज मास्टर एक नोकर को अपने मालिक का कहा अवश्य मानना चीए, यहाँ पर क्या मजबूरी है otherwise मास्टर उसको जोब से निकाल सकते है, तो सजा है ना, सजा मिल जाएक उसको तो अगर कोई मजबूरी है उसको दिखाने के लिए हम यूज़ करते है, must we must obey the laws of our country हमें अपने देश के जो कानुन काइदे है ना, उनको follow करना चीए obey कमल यहाँ पर है, follow करना चीए यह गलती से लेखा गया, यहाँ पर है, follow follow the laws of our country obey कमल लोता है, कहा माना चीए तो यहाँ पर भी हमारी के हैं मजबूरी कि अगर हम जो कानुन काइदे नहीं करेंगे हमें सजा मिल सकती है, जेल में डाला जा सकते है next है strong determination को व्यक्त करने के लिए I must finish this work by evening कि यह जो काम है मुझे श्याम तक अवश्य कर लेना चीए मेरा क्या है, दिर्ड निश्या है, जब हम कहते है I must finish, कि मुझे कर लेना चीए कि मैं करूंगा, I must go to कस्मीर in the summer कि मेरे को गर्मियों में कस्मीर चले जाना चीए, मतलब मैं जाओंगा यह है द्रिड संकल मनाही, प्रोभीशन आदेश, ओर्डर को दिखाने के लिए spoken English में must का प्रयोग किया जाते है जब किसी चीज़ के हम मनाही करते है यह ओर्डर देते हैं, तो spoken English में must का प्रयोग करते हैं, जैसे children must not play on the road कि बच्चों का रोड पर नहीं खिलना चाहिए अवस्चे नहीं खिलना चाहिए, इसका मतलब क्या है मनाही है, you must be back before dark, यह ओर्डर है कि तुमें अंधेरा होने से पहले तुमें अवश्चे आ जाना चाहिए, back, वापिस तो यह क्या है, order है अब है 8th model, need आप सकता जरूर्थ need कमलो होते हैं, आप सकता है जरूर्थ तो जो पहला इसका use है तो need कमलो आप सकता है जरूर्थ तो जो पहला इसका use है, आप सकता का नए होना के अर्थ में इने negative sentence कि जब हम किसी चीज़ की आप सकता नहीं है तो तब हम need को use करते हैं और negative sentence में use करते हैं जैसे you need not take an umbrella as it has stopped raining तुम्हें एक छाता लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि बारिश रुख चुकी है तो यहाँ पर need negative sense में आया need not तो यहाँ पर आप सकता नहीं है चाता ले जाने की तो आप सकता ना आप सकता का ना होने के अर्थ में tomorrow is holiday you need not come to school कल को छुट्टी है तुम्हें आने की आप सकता नहीं है तो आप सकता का ना होना next है आप सकता के बारे में प्रशन पूछना दूसरा यूज in interrogative sentence तो जब हम आप सकते बारे में प्रशन पूछते हैं तो हम need को यूज करते हैं interrogative sentence में जैसे need you take a number क्या तुम्हें एक चाता ले जाने की आप सकते हैं स्वाल पूछ रहे हैं need you go to school क्या तुम्हें स्कूल जाने की आप सकते हैं अब देखी जो important point है need को as a model affirmative sentence में प्रियोग नहीं किया जाता अभी हमने need को negative और interrogative sentence में यूज किया need का प्रियोग as a main verb as a model auxiliary verb दोनों की तरह किया जा सकता है इसलिए इसे semi model यह marginal model कहा जाता है semi का मतलब आदा model और आदी वरभ है यह marginal का मतलब वही है तो need ऐसा model है जिसको verb की तोर पर भी उज किया जा सकता है और model की तोर पर भी लेकिन आभी तक जो हमने model पड़े है may, might, can, could, must वो सिरफ model के तोर पर यूज किया जाते हैं लेकिन need ऐसा है जिसको verb के तोर पर भी यूज किया सकता है अब देखिए need को जब हम affirmative sentence में यूज करेंगे तब यह as a verb यूज होगा ना कि as a model लेकिन जब हम need को negative or interrogative sentence में यूज करेंगे तो यह होगा use as a model वो as a verb भी हो सकता है लेकिन फर्ग या है देखते है need का as a main verb अर्थ है चाहिए पहली बात तो यह है कि need का main verb भी मतलब चाहिए पहली बात तो यह है कि need का वैसे तो आप सकता का होना है model के तोर पर लेकिन verb के तोर पर इसका meaning क्या हो जाएगा चाहिए he needs your help उसे तुमारी मदद चाहिए अब should का मतलब चाहिए तो यहाँ पर हमने should क्यों ने लिखा he should your help sense ही नहीं बनेगी ठीक है ना तो should के साथ तो main verb आने चाहिए और यहाँ पर need सी main verb का काम कर रहे है कि उसे तुमारी मदद चाहिए he needs से pen उसे एक pen चाहिए he needs से copy उसे copy चाहिए तो इस तरह के से पहली बात तो यह है कि इसका मतलब है चाहिए अब need का as a main verb आप सकता का होने या जरूत का होना भी है तो need का मतलब as a main verb चाहिए भी है और आप सकता का होना या जरूत का होना भी है जब sentence में need का प्रयोग main verb की तरह किया जाता है तो इसके बाद infinitive two plus one का प्रयोग किया जाता है जैसे राहल needs to go there राहल को वहाँ पर जाने की जरूत है तो यहाँ पर needs क्या है main verb और main verb की तरह जब आता है तो इसके साथ two infinitive two plus verb की form लगती है जैसे यहाँ पर two को है तो यहाँ पर needs model नहीं है main verb है और यहाँ पर इसका meaning है आप सकता होना और यहाँ पर he needs a pen यहाँ पर two plus verb भी first form नहीं है यहाँ पर इसका meaning क्या हो जाएगा चाहिए राजस doesn't need to study for this exam यहाँ पर भी जो need है main verb की तरह है negative sentence में कि राजस को इस exam does not need to study for this exam कि इस exam के लिए उसको पढ़ने की आप सकता नहीं है अब है third use जरूरत नहीं थी कि अर्थ में जब need के साथ have plus verb की third form का प्रियोग की जातता है तो have के साथ जब verb की third form का प्रियोग की जातता है तो इसका meaning past में हो जाता है कि जरूरत नहीं थी जैसे should have चाहिए था must have चाहिए था उनका भी चाहिए था हो गयता ना बाद में मतले तो यहां पर नेट का मतलो था बन जाएगा past में He need not have brought a bicycle, we are going to buy a car उसे cycle लाने के जरूरत नहीं थी हम car से चल रही हैं हम car से जा रहे हैं तो उसको cycle लाने के अब सकता नहीं थी तो यहाँ पर need, not have और बर्ब की थर्ट बंब लगी है ज़रूरत नहीं थी के अर्थ में next model है dare uses of dare हिम्मत या सहासी इसका आर्थ होता है पहला जो इसका use है हिम्मत का ना होने के अर्थ में जैसे I dare not enter the host headmaster's office कि मेरे headmaster के प्रिवेश करने की हिम्मत नहीं होती need और जो dare है ना दोनों के same use है वहाँ पर उसका use था negative sentence में आप सकता के बारे में सवाल पुछना यहाँ पर negative sentence में जो need था जो negative sentence में हमने उसका ना होने के अर्थ में और dare को हमने negative sentence में उसका है हिम्मत या साहस के ना होने के अर्थ में the child dare not go into dark room at night बच्चे की रात को अंधेरे कमरे में जाने की हिम्मत नहीं होती तो dare not हिम्मत का ना होना दुसरा है हिम्मत या साहस के बारे impression करना in derivative sentence में dare you catch a line by its tail क्या तुम सेर की पूंच को पकड़ने का साहस कर सकते हो हिम्मत के बारे में शाहल बुसना how dare you insult me मेरा अपमान करने के तुमरे हिम्मत कैसे हुई हिम्मत के बारे में शाहल बुसना अब जिस तरह के से need को हम as a verb or as a model यूज़ करते हैं तरह के से dare को भी उज़ करते हैं dare का प्रयोग भी as a main verb as a model auxiliary verb दोनों तरह से किया जाता है इसलिए इसे भी semi-model या marginal model कहा जाता है जैसे I dare to enter the headmaster office की headmaster के office में प्रवेज करने के मेरी हिम्मत होती है यहाँ पर dare main verb है model नहीं है मोडल के बाद तो हमेसा वर्व की first form आएगी enter यहाँ पर भी वर्व की first form है लेकिन two आया है तो two आएगा जब यह main verb का काम गरेगा dare का प्रयोग जब main verb की तरह किया जाता है तो इसके साथ है two का प्रयोग किया जाता है अब हम कर लेते हैं 10th model है uses of code two code two तो इसका मीनिंग होता है किया करता था या किया करती थी और हुआ करता था इसका मीनिंग होगा जो second use हम करेंगे तो किसी past habitual action को दिखाने के लिए और used to का प्रयोग यह है वेक्त करता है कि भूत काल में कोई कारिया आदत ने किया जाता था लेकिन अब नहीं पीता but now he doesn't drink he used to go for a walk वो सैर के लिए जाय करता था लेकिन अब नहीं जाता तो used to दिखाता है past habit को किया करता था हुआ करता था like that to express past existence भूत काल के अस्तित्त को दिखाने के लिए यहाँ पर इसका मीनिंग होगा हुआ करता था और past habit में किया करता था used to को प्रयोग यहाँ यह वैक्त करता है कि past में किसी इमारत आदी हुआ करती थी लेकिन वो अब नहीं है जो first use है ना past की आदत वो past की आदत है और यहाँ पर past का जो अस्तित्त्त है पास्ट में किसी चीज़ का अस्तित्त्त था थी वो लेकिन अब नहीं है जैसे there used to be a temple at the corner कि इस corner पर एक school हुआ करता था आज नहीं है past में वो school का अस्तित्त्त था अब उसकी इमारत को ग्रादिया गया है यहाँ पर एक दुकान हुआ करती थी आब नहीं है यहाँ पर used to को एक adjective की तरह भी प्रियोग किया जाता है जहाँ पर इसका अरत होता है अभयस्त या आदि जैसे I am used to take tea in the morning मैं सुभह चाय पीना का आदि हूँ तो यहाँ पर used to model नहीं है बलकि यहाँ पर used to एक adjective का काम कर रहा है कि मैं आदि हूँ ठीक है ना तो यहाँ पर और एक खास बात है जब used to का meaning आदि की sense में होगा मतलब कोई किसी चीज़ का अबयस्त है तो वहाँ पर used to से पहले is mr मिलेंगे otherwise model से पहले नहीं मिलेंगे जैसे he used to drink a lot इस mr नहीं थे तो यह difference इस तरके से आप कर सकते हो important use है जैसे he is used to working in a noise room वो noisy room में जहांपर शोर हो रहा है वहाँ पर काम करने का आदि था 11th model है cell cell का प्रयोग first person IV के साथ simple future को व्यक्ट करने के लिए आर्थ में प्रयोग के जाते है 10th में भी पढ़ते हम यह बात इससे यह ग्यात होता है कि निक्ट भूशे में कोई काम होगा जैसे I shall leave for Kerala tomorrow मैं केरल के लिए कल को रवाना हूंगा I shall be 50 years old next Friday अगले सुकुगार को मैं 50 साल का हो जाऊंगा second use sell का प्रयोग second person you तो थार्ड परसन he, see, it, they के साथ threat, धमकी, promise, वाइदा determination, dreadness, order, व्यक्त को करने के लिए के जाता है अब वैसे तो I और V के साथ sell लगता है और you, he, see, it, they इनके साथ लगता है will लेकिन rule हमारा बदल जाता है जिसके साथ will लगता है उसके साथ sell लग जाएगा और जिसके साथ sell लगता है उसके साथ will लग जाएगा किस situation में? इन चारो situation में अगर sentence में धमकी का जिगर है why दे का जिगर है deadness का जिगर है ये कोई order, आदेश का जिगर है जैसे he shall kill you वह तुमें मार देगा वैसे तो ही के साथ भी लगता है लेकिन वाकिय में धमकी का जिगर हो रहा है इसलिए sell लगा है you shall get a price तुम्हें इनाम मिलेगा promise का जिगर हो रहा है sentence में वह आए देगा इसलिए क्या है? sell आया, will नहीं आया you shall get 95% marks in class 12th तो यहाँ पर देगा है कि तुम 95% marks लोगे यह पक्का है जितने तुम महनत करते हो you shall not go तुम नहीं जाओगे तो यहाँ पर sell you के साथ क्या दियाता है order को कि तुम नहीं जाओगे मैंने कहा दिया third use है प्रसन वाचक वाक्यों में interrogative sentence में cell का प्रयोग IV के साथ किसी दूसरे के सामने अपनी सेवा प्रस्तुत करने के लिए या प्रार्थना सुझाव करने के लिए किया जाते हैं यह important है spoken English में बहुत जाद है यूज के जाते हैं जैसे cell I carry your heavy bag क्या मैं तुमारा भारी bag ले जाऊं यहाँ पर हम सेवा प्रस्तुत कर रहे है सेवा का मतलब offer कर रहे हैं कि मैं आपकी कोई सेवा कर सकता हूँ तो यहाँ पर cell का मतलब future को नहीं दिखाएगा कि क्या मैं आपका भारी bag ले जाऊंगा cell का मतलब यहाँ पर यह है कि क्या मैं ऐसा करूँ ठीक है न, कि हम आपका भारी बैग ले जाओं, इसके तो में हम किसी को अपनी जो सर्विस है वो ओफर कर रहे हैं अब लैट्स वाले सेंडेंश में क्या हम आज फिल्म को दिखा रहा है? सर्विस को नहीं, बलकि सुझाव के लिए, तो यहां पर सेल गानूल है, क्या हम फिल्म देखनेंगे लिए, चले, सुझाव हैं, सेल से अब let's वाले sentence में question tag में भी sell का प्रियोग के जाते हैं जो fourth use है जैसे let's look at it again sell we आईए इसे फिर से देखें क्या देखें तो let's वाले sentence में जो question tag है उनके लिए हम sell को यूज़ करते हैं let's go for a walk sell we आव sell के लिए चले चले क्या तो यह question tag next twelfth model uses of will गागी गे will का प्रियोग second और third person के साथ simple future को व्यक्त करने के लिए अर्थ में प्रियोगत होता है जैसे he will come tomorrow वो कल को आएगा आपको पता है you he see it देन के साथ लगता है you will pass the examination तो भी exam pass करोगे second use है will का प्रियोग first person के साथ है धमकी threaten promise वाइदा I am deadness determination को व्यक्त करने के अर्थ में होता है I will kill you धमकी है कि मैं तुम्हें मार दूँगा we will help you हम तुम्हारी बदद करेंगे वाइदा है I will get 95% marks in BA deadness चे है तो यहाँ पर भी हमने पढ़ा था rule reverse हो जाता है वाइदा के साथ विल और वी के साथ विल और ही सिट उनके साथ सेल आ जाता है इन सिच्वेशन में तो I will get 95% marks in BA deadness चे है कि मैं लोगा next है to express request and invitation यह important use है अनुरोद आम अमंत्रन के लिए will का प्रियोग किया जाता है will you open the door क्या दरवाजा खोलोगे यह हम request कर रहे है जब हम किसी को ऐसे कहते हैं will you open the door तो हम request कर रहे है क्या आप दरवाजा खोलोगे कहने का मैं लिए है खोल दो please will you have a cup of tea किसी को invite कर रहे है कि क्या आप चाय का cup लोगे we are inviting someone for a cup of tea fourth use है will का समान्य आदत को दिखाने के लिए कि कोई किसी चीज की समान्य आदत है जैसे a dog's tail will never become straight कुत्ते की पूंच कभी भी सिद्धी नहीं होगी तो यह क्या है समान्य ऐसी आदत है कुत्ते की जो पूंच है वो टेड़ी रहती है the woman will not keep mom औरते कभी भी चुप नहीं बैठेगी mom कम लग चुप यह क्या है औरतों की समान्य आदत है तो समान्य आदत के लिए will the minister will come late जो मंत्री लोग है वो लेट आएंगे यह भी क्या है उनकी समान्य आदत है लेट आनेगी fifth the use है सर्थ बोदक वाक्यों में conditional sentence में हम यूज करते हैं will go if you work hard you will pass यदि तुम कठीन मैनत करोगे तो तुम पास होजाओगे मतलब एक सर्थ रखी जाती है अगर तुम कठीन मैनत करोगे तो तुम पास होजाओगे अगर नहीं करते नहीं होगे if you don't run you will miss the train अगर तुम नहीं दोड़े नहीं दोड़ते हो तो तुम ट्रेन मिस कर दोगे तो सर्थ है कि तुम्हें दोड़ना पड़ेगा अगर तुम्हें ट्रेन पकड़नी है तो जो 60 use है चितावनी देने के लिए और या otherwise वाले वाक्यों में work hard otherwise you will fail कठीन महानत करो नहीं तो तुम fail हो जाओगे तुम चितावनी दे रहे हैं otherwise से और हम use कर रहे हैं will run fast or you will miss the train तेज़ दोड़ो या फिर तुम train miss कर दोगे चितावनी दे रहे हैं विल का प्रयोग instructions देने के लिए भी किया जाता है जैसे the girls will not wear the swords instruction दे रहे हैं school में कि जो girls है ना वो swords नहीं बैनेगी you will deliver the welcome speech कोई teacher कहता है student को कि तुम्हें जो welcome speech है वो देनी होगी तो जानकारी दे रहे हैं कि तुम्हें ये देनी है speech तुम्हें ये देनी है instruction के लिए last model है would गाग ये इसका आरत होता है first use है will की past form would होती है and would का प्रयोग will के स्थान पर indirect speech में होता है हमने पढ़ा है direct speech में will और indirect speech में will would में बदल दाता है can good में वो सारी बात है जैसे she said that she would not go to the cinema उसने कहा कि वह cinema नहीं जाएगी ये indirect speech है और जो पहला sentence है she said I will not go to cinema ये direct speech है यहाँ पर will है second जो यूज है would का to express polite request and invitation विनमर अनुरोद आम अमंतर्ण के लिए अभी अभी हमने पढ़ा है कि request और invitation के लिए will भी यूज की ज़ता है और would भी लेकिन would में polite word extra है वहाँ पर polite word नहीं था अभी हमने पढ़ा अगर हमारी request विनमर है जैसे would you open the door please क्यों तुम दर्वाजा को लोगे would you have a cup of tea क्यों तुम चाएगा कप लोगे polite invitation है याँ पर अब देखो जो यार दोस्त है ना friend है कोई भी है उनसे तो हम will ही उज़ करते है will you open the door कोई friend आपके घर आया है दर्वाजा को लोगे हम उनसे इतना ज़्यदा politely बात नहीं करते लेकिन मालो आप किसी bus stop पे हो bus में हो किसी आजनाबी से कहते हो कि please क्या आप ये दर्वाजा को लोगे bus का तो वहाँ पर हम politely बात करने पड़ते हैं ना क्योंकि otherwise क्या पता वह हमारी फैल्प कर रही है ना करें तो ये जो वूड है ना खास तोर के उनसे situation में यूज के जाता है जब किसी आजनाबी से ये कोई महमान आया है उससे हम कोई invitation करते हैं invite करते हैं उसको अब exam में अगर मालो यही sentence आजाता है blank you open the door please अगर please देर का तो would use करोगी अगर please नहीं देर का है तो will use करोगी लेकिन कई पर क्या होता है sentence आजाता है exam में ऐसे blank you open the door please नीचे option दिया होता है will, can, may, might अगर would नहीं देर का फिर will सही रहेगा तो would का प्रयोग will की पिक्सा अधिक polite request invitation को दरसाता है third जो use है कोरी कलपना विस को वैक्त करने के लिए हम use करते है would को कोरी कलपना एक ऐसी कलपना होती है जो कभी सच नहीं हो सकती जैसे would that I were young again कि कास में फिर से जबान हो जाऊ कुछ कलपना है तो ऐसी है कि हम वो हो सकती है कि कास में जोब लग जाऊ कास में इंस्पेक्टर बन जाऊ मेहनत करके आप बन सकते हो लेकिन कुछ ऐसी कोरी कलपना होती है जो कभी पूरी नहीं होती आप old हो चुके हो young हो नहीं सकते फिर से तो वहाँ पर would के साथ would use के जाता है would that I were a bird कास में एक पक्षिप बन जाऊ चीक है ना और important है ये और ये would है ना जब कोरी कलपना के लिए यूज के जाता है तो ये sentence की starting में आता है और इसके बाद that लगता है ये combination है और last में sign of exclamation इस तरह के से अब आप याद कर सकते हैं इसको तो यहाँ पर हम preference कर रहे हैं हमारे शामने किसी ने कहा दो choice रखी कि would you like to have a cup of tea और coffee क्या लोगे आप चाय और coffee तो आपने किसको preference दी तवज्जो किसको दी importance किसको दी मालो coffee को दी या चाय को दी तो उसके लिए आप would use करोगे I would like to have coffee या a cup of coffee मरना पसंद करूँगा bag भीक मांगनी बजाए किसी ने आपके सामने दो choice रखी कि या तो भीक मांगो या भूखे मरो आपने क्या चुना भूखा मरना कि भीक नहीं मांगूँगा फिफ्ट जो यूज्ज है would का अतीत की आदित को दिखाने के लिए before marriage he would drink a lot शादी से पहले वो बहुत ज़्यदा सरापिया करता था अब अतीत की आदित को दिखाने के लिए used to be use के ज़ता है और would be ठीक है ना दोनों को use के ज़ता है लेकिन दोनों में एक फर्क भी है फर्क क्या है वो हम आगे बात करेंगे he would go for a walk वो सेर के लिए जाय करता था या he used to go for a walk वो सेर के लिए जाय करता था तो दोनों आप use कर सकते हो यही सेंटेस मैंने किया था before marriage he used to drink a lot तो अतीत की आदत को दिखाने के लिए हम दोनों use कर सकते हैं used to be और would be लेकिन कुछ particular situation ऐसी है जहांपर दोनों को use नहीं कर सकते अब फर्क देखते हैं दोनों में क्या है काभी important है would have used to दोनों को अतीत की आदत को व्यक्त करने के लिए प्रयोग किया जाते है ऐसी आदत है जो अभी वरतमान में नहीं है पहली बात तो यह है परन्तु would used to के बज़ाए थोड़ा formal है पहला फर्क तो यह है कि जो would है ना used to के बज़ाए थोड़ा formal है formal का मतलब क्या है means would को stories वगरे में अतीत की आदत को बताने के लिए उज़के जाते है formal का मतलब यह है कि जो story में या written में या किसी हम ऐसे व्यक्ति से बात कर रहे है teacher से यह interview दे रहे है तो वह हम पर would को यूज़ करते हैं formal जगह में तो formal है means would को stories वगरे में अतीत की आदत को बताने के लिए यूज़ किया जाते है जबकि used to को spoken English में अतीत की आदत को व्यक्त करने के लिए तो पहली बात तो यह है कि इसको हम spoken English में यूज़ करते हैं यूज़ को अतीत की आदत की आदत को दिखाने के लिए और would को written में या spoken English में sorry written में stories वगरे में यूज़ करते हैं तो यह था last mode dull और इसके uses तो यह थे आपके models अब हम exercise कर लेते हैं fill in the blanks with correct model God bless you with the sun तो यह क्या है इसमें wish है तो wish के लिए me तो next है देखे लेते हैं he walked fast so that he reached the station in time तो वो तेज़ चला ताकि वो station समय रहते पहुंच आई तो यह क्या है past purpose past purpose को दिखाने के लिए might next है sorry दिखी गया see dance very well कि वो च्छेतरी से dance कर सकती है should, dare, need, can तो यह ability है present ability के लिए can past को कोई इसमें जिकर नहीं हो रखा उसके बाद है you wait for some time blank है तो यहाँ पर could, should, must, or to क्या आएगा यहाँ आएगा यहाँ आएगा could किसी से जब हम कोई polite question पूछते हैं कि क्या आप कुछ देर के लिए wait कर सकते हो यह हमने पढ़ा था उसके बाद आजाओ work hard last you fail again कटेन मैनत करो कहीं है सवनों कि तुम फिर से fail हो जाओ तो last के साथ क्या आएगा would, should, must, need should आता है हमने पढ़ा है उसके बाद है you to take regular exercise कि तुम्हें प्रते दिन एक्सराज करनी चाहिए अब टू है सला है ought to should, must, can वैसे तो सला और सुझाओ के लिए should और ought to दोनों को जोग जादता है लेकिन मैंने आपको पता है था अगर टू देर का है फिर क्या आएगा ought उसके बाद seventh example है वो है you not swim in the river, the current is very fast तुम्हें नदी में नहीं तैरना चीए क्योंकि जो धारा है ना वो काफी तेज है should, need, must, or can यहाँ पर must आएगा क्योंकि वो अत्य दिग आव सकता है क्योंकि तुम्हें नदी में आवस्य ही नहीं तैरना चीए क्योंकि जो धारा ना वो काफी तेज है वो तुम्हें बाहा कर ले जाएगी तो अत्य दिग आव सकता के लिए हम युजगरते must की बाहर बारिश हो रही है आवस्य तुम्हें चाता ले जाना चीए वो sentence हमने पड़े दे you are quite well, you not go to the doctor तुम बिल्कुल सही हो तुम्हें doctor के पास जाने की dare, need, should, will तो need आएगा की तुम्हें doctor के पास जाने की आव सकता नहीं है तुम ठीक हो अच्छे त्रेक से blank you go into that house at night need can use to dare तो यहाँ पर आएगा dare की क्या रात को उस घर में तुम्हें जाने की हिम्मत है tenth a great man live in this house in the past एक महान वैक्ती इस घर में पास्ट में रहा करता था could, used to, may, will तो यह past habit है की वो वैक्ती रहा करता था used to, past habit के लिए would भी उसके जाता है लेकिन would नहीं आएगा अब देगी work hard otherwise you fail कठीन मेहनत करो नहीं तो तुम fail हो जाओगे चितावने के लिए should, sell, will, can चितावने के लिए will यूज गजाता है सी आएगा उसके बाद है I help you in this matter would, sell, could, can तो यहाँ पर आएगा sell क्या इस मसले में मैं आपकी मदद करूँ एक तरीके से हम किसी को अपनी service offer कर रहे है sell next है that I work cloud मैं बादल होता औरी कलपना के लिए would को यूज करते हैं तो यह आएगा तो यह थे आपके models और अगर आपको इनकी PDF चाहिए तो एक नंबर मैं आपको दे रहा हूँ WhatsApp नंबर आप उस पे हमें message कर सकते हो और models की जो आपको PDF है वो मिल जाएगी आपके नंबर पे तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं next वीडियो में उससे पहले मैं आपको नंबर दिखा देता हूँ